नमस्कार मित्रो एक बार फिर से स्वागते आप सभी का हमारी यूट्यूब चनल में और दोस्तो आप कैसे हैं उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे से होंगे दोस्तो जो लोग कहते हैं कि हमने लोगों के तमाम वीडियो दिख डाले उनके बताय हुए तमाम उपाय कर डाले लेकिन स्रस्त्रू के लिए ना कोई टोटका काम करता है ना कोई मंत्र काम करता है ये सब हमें वैसे ही चुतिया बनाते हैं तो दोस्तों उन लोगों के लिए मैं सिर्फ एक ही सब्द कहूँगा कि रामाड में साफ लिखा हुआ है कि जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिंतैसी जिन लोगों की भावना जैसी होती है भगवान भी उसको उसी नजर से देखते हैं अगर उनके दिमाग में यही है कि यह तंत्र मंत्र टूटका कोई भी काम नहीं करता है तो बास्ता में उनके लिए कोई भी काम नहीं करता है और जिन लोगों को बास्ता में इसकी जरूत है बास्ता में वो सत्रू से परिशान है जायज में तो दोस्तों अगर वो थोड़ा सा भी भक्ति और भाव से अगर उस परियों को करेगा तो 100% काम करेगा दोस्तों ये मेरी 100% की गारंटी जो लोग कहते हैं कि कोई भी तंत्र मंत तोटका काम नहीं करता है तो वो एक ऐसा तावीज बनाकर धारण कर लें और मैं 100% गारंटी ल स Windu को स्विव करने से पहले आप सबीज से चोठी सी रूकेस्ट है अगर मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब करने साथ में पेल आईकन अब बादें तो चलते हैं वीडियो को परिशान है और कहते हैं कि हमारा सस्त्रु हमें से नहीं पाते हैं और हमने वीडियो देख देख करके तमाम ऐसे उपाय कर लिए हैं लेकिन हमें इसका कोई वेनफिट नहीं मिलता है दोस्तों अगर आपने जादू टोना करके मंत्र का जाप करके आपको कोई आराम नहीं मिला है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक सस्त्रू पुना सक बहुती पावर्फुल तावीज बनाने के विदी के बारे में बताने जा रहा हूं अगर आप एक ऐसा तावीज बना करके अपने गले में धारन करते हैं या अपने घर में रखते हैं तो आपका सस्त्रू जीवन भर आपको परिशान नहीं करेगा और हमेशा आप 100% का दावा है दुनिया तो एक महिना या एक साल की गारंटी लिती है और मैं आपको आज ही बन की गारंटी देता हूं अगर ऐसा तावीज बना करके आप अपने गले में धारन करें या अपने घर में रखें तो आपका सस्त्रू आपको परिशान कर जाए तो उसकी ऐसी त पड़ेगी आप इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखें और बिल्कुल भी इसके इपना करें अगर आप इस वीडियो को थोड़ा आगे पीछे करके देखेंगे तो आपके कुछ भी पले नहीं पड़ेगा और फिर आप कहोगे कि सर आपका तावीज भी काम नहीं करता इसलिए मैं सबसे पहले कहता हूं कि आप पहले वीडियो को पूरा दिखा करें उसे समझा करें उसके बाद में किसी प्रियो को किया करें तो आपको 100% खायदा होगा दोस्तो इस तावीज को बनाने के लिए सर्व प्रथम आपको एक चांदी के तावीज की जरूत पड़ेग आप कहीं मारकीट से एक चांदी का तावीज ले आएं और इसमें भरने के लिए एक काली मिर्च और एक सूकर का दांत दोस्तो गाओं में सहर में सूकर का दांत आसानी से मिल जाता है पंसारी की दुकान से भी मिल जाता है गाओं वाले तो जैसे तैसे अपनी विवस्ता ब आएं और एक काली मिर्च पीस करके और सूकर का दांत दोनों को आप इस ताबीज में भर लें और आप इसमें एक काला धागा डाल लें और काले धागे में आपको जो लकडी दिखाई दे रही है दोस्तों यह काले धातूरे की जड़ है आप काले धातूरे के जड़ थोड़ इसी कहीं से प्राप्त कर लें दोस्तों इस तरीके से आप धागे में बांदें यह आपका तावीज बन करके तैयार हो गया अब आपको इसका क्या करना है दोस्तों इस तावीज को आप किसी भी सनवार के दिन आप अपने नजदी की मंदर में चाहे वो काली मता का मंदर हो च के लिए उनके पास बैठें और उसे देवी या देवता से आप अपने सस्तुरू के बारे में रुकेष्ट करें वो आपको परिशान करता है वो आपको परिशान न करें दोस्तों रुकेष्ट करने के बाद में इस तावीज को उठा करके आप अपने घर ले आए अगर आप सुरच्छित रहना चाहते हैं तो आप इस तावीज को अपने गले में धारन करें या अपने बाजू में धारन करें तो आप हमेशा अपने सस्तुरू से सुरच्छित रहेंगे आपका सस्तुरू जीवन वर आपका कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा या आप अपने पूरे घ गहर सेप रहेगा आपका सस्त्रू अगर जादू टोना का सहरा लेकर के आपके घर में कुछ कहता है तो उसका भी असर नहीं होगा और सस्त्रू आपको कभी भी जीवन में परेशान करने की कोशिस नहीं करेगा और इसके प्रभाव से आपका सस्त्रू बिलकुल नॉर्मल हो जाएगा और हो सकता है कि आपका सस्त्रू आपका मित्र न बन जाए दोस्तो यह बहुत ही पावरफुल प्रियोग है और बहुत ही चमतकारी ताभीज है इस ताभीज का प्रियोग करके आप इसका पूरा-पूरा लाब लें दोस्तो आसा करता हूं आपको मेरा वीडियो प कुछ का.